तो दिस्तो अगर आप एक Android उसर हो तो आपके अभी फोन पे डेली incoming call आता ही होगा अगर incoming call आता है तो ये तीन ultimate खूफिया setting आप लोगो जान लेना चाहिए जो आप daily use कर सकते हो incoming call आने के time पर आपको नहीं पता होएगा कि ऐसी तीन खूफियाट setting भी हमारे incoming call के अंदर चिपी हुई है आप simply call आता है call को receive कर लेते हो और बाते करने लगते हो आप इतना ध्यान नहीं देते हो कि call के अंदर भी ऐसी कुछ setting होती है जो हमें नहीं पता होती वही मैं आप लोग आज बताने वाला हो तो वीडियो को miss बिल्कुल भी मत करना एंटर continue देखते रहना जैसे ही क्लिक करोगते हाँ पर सारे के सारे जो number वो 100 हो जाएंगे उसके बाद आप किसी भी number को add कर सकते हो जिसी के मैं अगर यहा पर यह वाला number add करना चाहँ तो simply हैने क्लिक किया तो यहा पर क्या हो गगा वो number add हो जिसी के इहां मैं अभी five को यहां पर फोल्ड करके रख़ूंगा यहां पर शो यहां पर नंबर सेव कर रखाता वो number यहां पर आ गया मैं क्या का सूत तो इस set का option आएगा, set वालो option पे click करके add कर सकते हो अब दूसरी setting भी आप लोगों को बता देता हूँ तो जैसे दूसरे number की setting को activate कर लेते हो, उसके बाद जब भी किसी का भी call आएगा, तो उसका photo भी कुछ इस तरह से नजार आने वाला है तो उसके लिए आप लोग क्या करना है, simply यहाँ पर application को open करना है, जैसे application को open करना है, setting में आजाना है setting में आने के बाद, यहाँ पर आपको नीचे आना, नीचे आने के बाद, यहाँ पर आपको मिल जाएगा setting change wallpaper करके, उसके click करना जैसे आप उसको उपर click करने हो तेहाँ पे च्छोटा सा add आएगा तो यहाँ पर क्या करना add को हमें cut कर देना है add को cut करने के बाद यहाँ पे आप देए to choose from gallery जो भी आपको photo select करना आप यहाँ से कर सकते हो तो example के लिए मैं कोई भी यहाँ से EP फोटो सेलेट कर लेता हूँ तो यह वाला मेहां से क्या करता हूँ यह वाला फोटो यहां पर सेलेट कर लेता हूँ तो यहां पर क्या करूँगा भी बैक करूँगा और यहां पर राइट को अप्शन पर क्लिक कर लूँगा जैसे राइट को अप्शन पर क्लिक कर लूँगा जैसे आप तीसरी number की setting को activate कर देते हो ना उसके बाद क्या होगा कि आपका phone खुद बोलके बताएगा कि किसका call आ रहा है तो उसके लिए आप लोगो simply application में आ जाना है जिससाब application में आओगा ना application में आने के बाद simply setting में फिर से आ जाना है setting में आने के बाद यहाँ पे आपको क्या होगा एक call announcer करेके मिल जाएगा जिससे कि हाँपर आ आपको call announcer इस वाले setting पे आना है यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है 12 बट यहां पर चोटे इड रहेंगे तो cut कर देना, आढ़ को फिर यहां से हम क्या करेंगे, आढ़ को cut कर देते हैं, यूब कांटिन्यू कर लेते हैं, सात्यों वाले option पर क्लिक कर ले ना है, फिर उसके बाद यहां पर आपको क्या करना है, आप कुछ नहीं करना है, सारी चीज़ होगी आप Save के Option पे क्लिक करना है जैसे आप Save के Option पे क्लिक करोगो तेहाँ पे Save हो चुका है अब जब भी आपके Phone पे Call आएगा ना तो Announce भी किया जाएगा तो है ना कितना कमाल का ये तीन ultimate खुफिया सेटिंग जो आपके ही Caller ID में छुपा गुआ था आप लोगो नहीं पता था और ये application का link मैंने नीचे description में दे रहा है वहाँ से आप easily download कर सकते हो I hope कि आप लोगों application बहुत जदा पसंदव को पसंदव वीडियो को like और share करना है और अभी तक आपने हमारे इस वीडियो चैनल को subscribe नहीं किया है ना तो चैनल को भी subscribe कर दो thanks for watching this video bye bye and take care